Dosto, comment box में कई दिनों से एक बहुत ही ज्यादा मजेदार paheli बार बार पूछी जा रही थी, वही paheli मैं आज के इस video में लेकर आया हूं। ये paheli ऐसा है कि लगेगा आपको एकदम छोटा सा, लेकिन है इतना कॉम्प्लिकेटेड कि अच्छा अच्छों की भी दिमाग जो है खराब कर देती है। हालांकि ऐसे paheli पर मैंने पहले भी चर्चा कर रखा है, हो सकता है कि आप उस video को देखे होंगे या फिर नहीं भी देखे होंगे। अगर देखे भी होंगे तो भूल गए होंगे, है कि नहीं। तो क्वांटिटी वगैरह चेंज करके जो है बहुत सारे लोग कमेंट में पूछते रहते हैं, तो वही paheli मैं आज फिर आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको paheli को एकदम सही ढंग से बारीकी के साथ समझना है और इस paheli में क्या राज छुपा हुआ है वो आपको पकड़ना है और बताना है, ठीक है। एक लड़का है, क्या है, एक लड़का है, ये बाजार जाना चाहता है, लेकिन समस्या ये है कि इसके पास एक भी रुपया नहीं है, एकदम नहीं है, ठीक है। तो ये करता क्या है, अपने दोस्तों के पास जाता है। पहले अपना दोस्त के पास जाता है, अपना जो क्लोजली, ज्यादा क्लोजली दोस्त है उसके पास जाता है। तो क्या करता है, उससे दस रुपया उधार लेता है। कितना रुपया? दस रुपया। दस रुपया उधार लिया। उसके बाद फिर क्या किया कि भाई दस रुपया से काम नहीं चलेगा, चलो एक और दोस्त से मांग लेता हूं। तो यार जो दोस्त था उतना क्लोजली नहीं था, उसके पास भी जब गया तो वो जो दोस्त है वो दिया पांच रुपया। कितना दिया? पांच रुपया। चलिए, पहला दोस्त दिया दस रुपया और ये दूसरा दोस्त पांच रुपया। अब टोटल इस लड़का के पास कितना हो गया? पंद्रह रुपया। अब ये पंद्रह रुपया लेकर बाजार जाता है। अब जब बाजार गया तो पता चला कि भाई दस रुपया खो गया, भुला गया है, है कि नहीं। पंद्रह रुपया था, दस रुपया होगा भाई, नोट वगैरह गिर गया। अब जब दस रुपया खत्म कहानी हो गया, माइनस हो गया, तो उसके पास टोटल कितना बचा? पांच रुपया बचा। कितना बचा? पांच रुपया। अब इस पांच रुपया में से क्या करता है, वो तीन रुपया का कुछ सामान ले लेता है, पेंसिल वगैरह तीन रुपया का ले लेता है। तो यहां पर तीन रुपया माइनस हो जाएगा, तो उसके पास टोटल बच गए कितना? दो रुपया। अब दो रुपया ये जो बचा है, वो सोचा कि भाई दस रुपया तो खो ही गया है, अब ये बहुत भारी समस्या है, सामान भी सही ढंग से नहीं ले पाया, चलो दो रुपया जो बचा है एक एक रुपया कम से कम वो दोनों दोस्त को लौटा देते हैं ताकि उन दोनों को संतावना कम से कम मिल जाए। तो करता क्या है, इस दो रुपया को लौटा देता है। पहला जो दोस्त था जो दस रुपया दिया था, इसको एक रुपया दे देता है, इसको भी एक रुपया दे देता है, तो दोनों में से घट जाएगा टोटल, है कि नहीं। तो दस में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा? नौ, और यहाँ पांच में से एक घटाएंगे तो बचेगा चार। मतलब कि पहला दोस्त को देना है नौ रुपया और दूसरा दोस्त को देना है चार रुपया। ये तो सिंपल सी फंडा है, है कि नहीं। अगर दस रुपया लिया गया है, एक रुपया लौटा दिए तो नौ रुपया देना पड़ेगा। इससे पांच रुपया लिए हैं, एक रुपया लौटा दिए, चार रुपया देना पड़ेगा। तो टोटल यहां पर देना कितना पड़ेगा? तेरह रुपया।
टोटल कितना देना पड़ेगा? तेरह रुपया। अब समस्या यहां पर यह है कि भाई तेरह रुपया तो देना पड़ेगा दोनों दोस्तों को मिला करके। अब तीन रुपये का क्या किए थे हम? सामान लिए थे, तीन रुपया का सामान लिए थे। ये तो दो रुपया लौटा दिए हैं ना, ये तो कहानी खत्म हो गया। तीन रुपया का जो सामान लिए हैं इसमें जोड़ेंगे, ऐड करेंगे, तो जब तेरह में तीन जोड़ते हैं तो कितना हो जा रहा है? सोलह रुपया। यहीं पर सबसे बड़ी समस्या हो जाती है कि भाई ये जो सोलह रुपया है ये आ कैसे गया? इस लड़का के पास तो एक, एक भी रुपया नहीं था, और जो भी रुपया था टोटल पंद्रह ही रुपया था। तो कैलकुलेट करने के बाद, हिसाब करने के बाद पंद्रह ही रुपया आना चाहिए। लेकिन जब हिसाब करता है वो लड़का बाद में कि भाई तेरह रुपया उन दोनों को देना पड़ेगा, दोनों दोस्त को, और तीन रुपया का मैंने सामान लिया है, तो टोटल सोलह रुपया हो रहा है। उसका दिमाग खराब हो गया कि भाई एक रुपया ये एक्स्ट्रा कहां से आ गया, जबकि मेरे पास एकदम एक रुपया भी नहीं थे। तो आप बताइए कि भाई यहां पर सोलह रुपया हो कैसे गया, होना चाहिए था तो पंद्रह रुपया। चलिए वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि भाई सोलह रुपया यहां पर क्यों हुआ, पंद्रह ही रुपया क्यों नहीं हुआ। चलिए मुझे उम्मीद है कि आप वीडियो को पॉज किए होंगे और सोचे होंगे। तो चलिए अब मैं बताता हूं। देखिए यहां पर तो भाई क्लियर है कि पहला दोस्त को नौ रुपया लौटाना है और दूसरा दोस्त को चार रुपया, टोटल तेरह रुपया लौटाना है, है कि नहीं। अब ये जो आप तीन रुपया जोड़ रहे हैं यही आप गलत जोड़ रहे हैं, ये आपको जोड़ना नहीं है। तीन रुपया आप क्यों जोड़ रहे हैं भाई? ये जो आपने सामान खरीदा है, ये जो आपने सामान खरीदा है वो इसी तेरह रुपये में शामिल है, ठीक है। और दो रुपया तो लौटाए हैं, ये वाला दो रुपया ना जुटेगा तब ना पंद्रह रुपया होगा। वो सामान जो खरीदे हैं वही तेरह रुपया में शामिल है, ठीक है, ये समझना है आपको। ये दो रुपया जुटेगा जो हम लौटाए हैं तब पंद्रह रुपया जाकर के होगा। अगर आपको इस तरह समझ में नहीं आता है तो दूसरा तरीका समझिए। देखिए ये जो लड़का है कितना रुपया टोटल खर्च किया, ये दस रुपया क्या किया, गिरा दिया कहीं पर, खत्म हो गया। और यहां पर तीन रुपए का सामान लिया है, तो दस और तीन तेरह रुपया टोटल वो सामान लिया है, है कि नहीं। तेरह ही रुपया टोटल क्या किया है, वो खर्च किया है। अगर तेरह रुपया टोटल वो खर्च किया है गिरा करके और सामान लेकर के, तो बच उसके पास कितना गया, दो रुपया। तो ये वाला ना दो रुपया जुटेगा जो वो दोनों को लौटाया गया है, तो तेरह दो कितना हुआ, पंद्रह। ये पंद्रह रुपया तो आ रहा है, है कि नहीं। तो आपको जो है दिमाग को ऐसा मरोड़ दिया जाता है कि आप सोचने लगते हैं कि भाई ये अजीब हो गया, ये सोलह रुपया कैसे आ गया, है कि नहीं। लेकिन एक्चुअल में बात ये था, ये नहीं था, ये तीन रुपया आपको जोड़ना नहीं है, वो तीन रुपया जो है तेरह रुपया में ही शामिल है, क्योंकि दस रुपया खोया है और तीन रुपया जो सामान लिए सो तेरह रुपये को टोटल लौटाना है, है कि नहीं। तो ये सब बातें हैं, समझना है। अगर ऐसा पहले आपसे क्वांटिटी चेंज करके यहाँ पर दस रुपये पाँच रुपये लिया गया है, हो सकता है कि आपको एक हज़ार पाँच सौ कहा जाए, दो हज़ार एक हज़ार कहा जाए, मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको देखिए मतलब बना देंगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, अगर दिल से समझ गए होंगे तो बना देंगे, बता देंगे उसको भाई यहाँ पर कैसे बढ़ गया, है कि नहीं? बस में आ रही है। चलिए, बहुत ही छोटा paheli था लेकिन था बहुत ही इंटरेस्टिंग। कई लोग इसमें जो है हार मान जाते हैं कि नहीं ये हमसे नहीं बनेगा, कि एक्चुअल बात है भाई ये सोलह रुपये कहाँ से आया है कि नहीं, जिस तरह से इस लड़का के पास हुआ। और बात ये भी है कि भाई जो भी चीज़ जितना है उतना ही रहेगा, मतलब आप कुछ भी आप उसमें कीजिए वो चेंज होने वाला नहीं। ये मार्कर है तो ये मार्कर ही रहेगा, ठीक है। मतलब इसमें अगर चेंज भी होता है तो भाई दूसरा जगह मिलेगा, कुल मिलाकर के अगर सब चीज़ को हम इकट्ठा करेंगे तो फिर यही चीज़ मिलेगा, है ही नहीं। मतलब समझ में आ रही है बात? कंजर्वेशन ऑफ मास पढ़े नहीं पढ़े हैं? मतलब कि द्रव्यमान का संरक्षण, ना ही द्रव्यमान का विनाश किया जा सकता है और ना ही उसका संरक्षण किया जा सकता है। एक रूप से दूसरे रूप में चेंज हो जाएगा, लेकिन भाई हिसाब करने पर, वो कैलकुलेट करने पर वो चीज़ प्राप्त हो जाएगा, एक नहीं बर्बाद नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर सोलह रुपये अपने आप जादू जैसा बढ़ नहीं जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतने, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।